अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका? अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। आज हम बनाने जा रहे हैं kainat faisal से इंस्पायर्ड Neck design, जिसके लिए ये देखें फ्रॉक की बॉडी मैंने कट कर ली है और यहाँ पे हमने थ्री बाई थ्री का निशान लगा लिया है, जो हमने बैंड लगाना है ऊपर। और यहाँ पे इसको हल्की सी वी शेप दे देंगे, बिल्कुल गोल कट नहीं करेंगे। अब यहाँ से इसकी हम कटिंग कर लेंगे। अब हम नेक की कटिंग कर लेते हैं। ये देखें बॉडी के ऊपर ही मैंने इस पेपर बुकरम को रख लिया है और ये पेपर बुकरम मैंने सिंगल रखा है। ये देखें बिल्कुल बॉडी के ये इक्वल है और बॉडी की जो लेंथ है वो 15 इंच मैंने रखी है। अब यहाँ पे देखें पेपर बुकरम को मैंने बिल्कुल फैब्रिक के ऊपर रखा है और यहीं से मैं इसको मेजर कर लूँगी। ये देखें यहाँ पे सबसे पहले मैं दो इंच का निशान लगा लूँगी। इसके बाद इंच टेप को मैं इस निशान से आगे तिरछा रखूँगी और पाँच इंच पे निशान लगा दूँगी। ये देखें, और इसको इस तरह से ये देखें हल्की सी गोलाई देनी है इस तरह, और उसके बाद सीधी लाइन हमने ड्रॉ कर देनी है। अब इसी तरह से स्केल को रखते हुए मैं डबल लाइन ड्रॉ कर लूँगी और इस स्केल की चौड़ाई एक इंच है और इसको मैं एक इंच ही रख रही हूँ। यहाँ से भी हम इसकी गोलाई दे देंगे और यहाँ से लाइन को सीधा कर लेंगे हम। अब इंच टेप की मदद से यहाँ से इसका हाफ कर लेंगे। ये देखें पॉइंट फाइव इसका हाफ बनता है, तो वहाँ पे मैं इस तरह से निशान लगा लूँगी। और यहाँ पे तकरीबन हाफ इंच के डिस्टेंस पे इसका एक मैं निशान लगा दूँगी जहाँ तक मैंने इसको कट करना है मिड से। और फिर इन निशानों को आपस में मिला लेंगे। अब इन लाइंस के मुताबिक हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखें जी, इसी तरह से मिड से भी इसको कट कर लेना है और ये जो हाफ इंच का मैंने निशान लगाया था वहाँ तक इसको कट करना है मिड से। और अब मैं इसको फैब्रिक पे पेस्ट करके आपको दिखाती हूँ। ये देखें जी, मैंने इसको फैब्रिक पे पेस्ट भी कर लिया है और इसको मैंने बॉडी के ऊपर रखा है और साइड पे इसके पिंस लगा दी हैं। और अब मैं सबसे पहले मिड में एक सिलाई लगा लूँगी।
और इसी तरह से साइड्स पे भी सिलाई लगानी है, लेकिन जो साइड पे सिलाई लगानी है वो पेपर बुकरम के ऊपर लगानी है हल्की सी, ताकि हम जब मिड से कट करें तो कपड़ा सिलाई से ना निकले। ये देखें जी, मैंने इसकी कटिंग करके इसको अच्छे से प्रेस कर लिया है नेक को। इसके बाद इसके ऊपर सबसे पहले मैंने तो यहाँ कॉर्नर में एक निशान लगाना है इसके इक्वल। ये देखिए जहाँ पे इसका कॉर्नर आ रहा है वहाँ पे एक निशान लगाना है और उसके बाद जितने भी निशान लगाने हैं वो एक एक इंच के मार्जिन पे लगाने हैं। ये देखें, अब ये डोरी मैंने तैयार कर ली थी और ये मैं दो इंच के डोरी लूप्स कट कर लूँगी। अब मैंने ये फैब्रिक पट्टी तैयार कर ली थी, इसके नीचे मैंने पेपर बुकरम लगाया है और ऊपर कपड़ा चढ़ाया है। और यहाँ ये जो मैंने निशान लगाए हैं इन डोरी लूप्स को मैं यहाँ सिलाई करती जाऊँगी। डोरी लूप सिलाई करते वक्त आपने इस बात का ध्यान रखना है कि इनकी लेंथ है वो इक्वल हो। ये देखिए, मैं फिंगर की मदद से इस तरह से चेक करती जा रही हूँ इनकी लेंथ और साथ ही इनको सिलाई करती जा रही हूँ। हम देखें एंड से इसी तरह से इसको मोड़ लेना है सिलाई को और इन लूप्स को हटाते हुए इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। और इसको एंड तक हमने सिलाई नहीं करना, बल्कि हमने उतना ही रखना है कि हमारा जो सर है वो आसानी से गले में पड़ जाए। इसके बाद बॉडी की जो बैक साइड है वो मैंने अटैच कर लेनी है इसके साथ। और यहाँ बैक नेक की हम कटिंग कर लेंगे हाफ इंच की। ये देखें, अब यहाँ पे हम बैंड की कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए मेरे पास डबल पेपर बुकरम है। यहाँ से सबसे पहले मैं सीधी लाइन ड्रा कर लूँगी और सबसे पहले मैं तीन इंच पे एक निशान लगा लूँगी सीधा।
और उसके आगे ये मैंने 14 इंच का बैंड तैयार करना है। तो यहाँ पे मैं 7 इंच के ऊपर इस तरह से इसको तिरछा रखते हुए यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लूँगी और इन दोनों निशानों को आपस में मिला दूँगी। और यहाँ से इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने एक इंच रखनी है, तो मैं एक इंच में निशान लगा लूँगी और इन निशानों को आपस में मिला दूँगी और इसके बाद बैंड की कटिंग कर लूँगी। ये देखें जी, बैंड की कटिंग हो चुकी है। अब मैं इसको फैब्रिक पे पेस्ट करके आपको दिखाती हूँ। ये देखें जी, मैंने इसको फैब्रिक पे पेस्ट कर लिया है और ये डबल है। और यहाँ सबसे पहले मैं साइड पे सिलाई लगा लूँगी इसके। ये देखें, सिलाई आपने एक तरफ से शुरू करनी है और दूसरे एंड पे आपने ख़त्म करनी है। और अब ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको हम कट कर लेंगे और दोनों तरफ से ये कट करेंगे। ये देखें, कॉर्नर्स का भी ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कट कर लेंगे और इसको इस तरह से सीधा कर लेना है। और थ्रेड कटर की मदद से मैं इसके कॉर्नर्स इस तरह से बाहर निकाल लूँगी। इसको मैं सीधा करके आपको प्रेस करके दिखाती हूँ। ये देखें जी, इसको मैंने प्रेस कर लिया है और मिड में भी एक निशान लगा दिया है इसके सेंटर का। और ये जो पेपर बुकरम वाली साइड है यहाँ पे मैं यू एच यू की मदद से फैब्रिक को फोल्ड कर दूंगी अंदर की तरफ। ये देखें जी, ये सारा फैब्रिक मैंने फोल्ड कर लिया है। और अब मैं यहाँ इसको शर्ट के ऊपर सिलाई कर लूँगी। ये देखें, सिलाई हमने मिड से करना स्टार्ट करना है। सबसे पहले सिलाई हमने उल्टी साइड की तरफ करना है। ये देखें, शर्ट की ये उल्टी साइड है और बिल्कुल इस बैंड के साथ साथ मैंने सिलाई करना है। ये जो कपड़ा हमने अंदर फोल्ड किया हुआ है जिस साइड का, बिल्कुल उसके साथ सिलाई लगानी है, लेकिन आपने ध्यान रखना है कि ये फोल्ड वाली साइड आपकी सिलाई में ना आ जाए। बिल्कुल आपने इसके साथ साथ सिलाई करते जाना है इसको। अब दूसरी साइड से सिलाई हम दूसरे सिरे से ही करना स्टार्ट करेंगे। ये देखें जी, अब देखें ये शर्ट की जो सीधी साइड है वहाँ पे इस फोल्डेड साइड के ऊपर हमने किनारे पे सिलाई लगा लेनी है। ये देखें जी, इस तरीके से बैंड बहुत आसानी से भी बन जाता है और बहुत नीटली भी बन जाता है। ये देखें जी, हाफ नेक हमारा तैयार हो चुका है। अब अगर आपके पास सिंपल बटन है तो उनके आप पोटली बटन्स बना लें, जो यहाँ पे आप फैंसी बटन्स लगा लें। अब मेरे पास इसके साथ के बटन नहीं थे तो मैं ये वाला फैब्रिक इनके ऊपर चढ़ा लूँगी, पोटली बटन्स बना लूँगी इस तरह। ये देखें जी, ये बहुत आसान तरीका है बटन्स पे कपड़ा चढ़ाने का और इससे बहुत आसानी से भी और बहुत नीटली कपड़ा चढ़ जाता है बटन्स में। ये देखें, आपने बस इस तरह से कपड़े को खींचना है फिरकी में डाल के। ये देखें जी, और इसके बाद आपने ये डबल धागा ले लेना है और वो इसके इर्द गिर्द मजबूती से घुमाना है। ये देखें, और फिर उसके बाद आपने गिरा लगा देनी है। इसको यहाँ पे अच्छे से पक्का कर देना है आपने और फिर ये एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने कट कर लेना है। ये देखें जी, अब इसी तरह से मैं सारे बटन्स तैयार कर लूँगी। ये देखें जी, ये मैंने सारे पोटली बटन्स बना लिए हैं। अब यहाँ पे मैंने ये हार्ड पेपर रख लिया है और मेरे पास लाइटर नहीं है तो मैं माचिस की मदद से ही इनके धागे यहाँ से जला लूँगी ताकि इनके धागे ना निकलें और ये मजबूत बन जाए। इसी तरह से मैं सारे पोटली बटन्स रेडी कर लूँगी। और अब मैं इन पोटली बटन्स को यहाँ पे सुई की मदद से लगा लूँगी। ये देखें, इनको लगाने का तरीका भी आप देख लें।
ये देखें जी, मैंने एक बटन लगाया है और ये मैं लूप में डाल के आपको दिखाती हूँ। ये देखें जी, ये कितना प्यारा बटन बना है। अब इसी तरह से मैं सारे बटन्स आपको यहाँ लूप्स में लगा के दिखाती हूँ और आपको फाइनल लुक चेक करवाती हूँ डिज़ाइन की। ये देखें जी, ये है इसकी फाइनल लुक। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।